जय हिंद साथियों, मेरा ये संदेश दिल्ली की बेटियों की ओर से Punjab, गोवा, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश की उन सभी 18 साल से ऊपर की बेटियों के लिए है, जिन्हें दिल्ली के मुख्यमंत्री जा जाकर चुनावी वायदा कर रहे हैं कि वो अगर सत्ता में आएंगे इन सभी राज्यों में तो 18 साल से ऊपर की बेटियों को हर महीने एक हजार रुपया देंगे, यानी कि प्रतिदिन तैंतीस रुपए के करीब आपको देंगे। मैं एक सवाल पूछना चाहती हूं, भारत की राजधानी दिल्ली में AamAadmiParty की पिछले सात साल से सरकार है, क्या यहां पर 18 साल से ऊपर की बेटियों को एक हजार रुपया महीना मिल रहा है? नहीं मिल रहा है। क्या यहां पर मिल सकता है? हाँ, बिल्कुल मिल सकता है, अगर नियत होगी। अगर ArvindKejriwal जी मुख्यमंत्री चाहेंगे तो कल ही कैबिनेट की एक मीटिंग बुलाकर एक कलम से फैसला ले सकते हैं कि 1 जनवरी 2022 से दिल्ली की तमाम 18 साल से ऊपर की बेटियों को एक हजार रुपया महीना उनके बैंक खातों में मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन यहां चुनाव खत्म हो चुके हैं, अब यहां जरूरत नहीं है। अब यहां जो वादा होगा वो 2025 में होगा, क्योंकि दिल्ली विधानसभा का चुनाव 25 में। लेकिन उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा और Punjab में तो चुनाव सर पे खड़ा हुआ है, इसलिए 18 साल की हमारी बेटियों का वोट लेने के लिए आप उन्हें लालच दे रहे हैं। मैं आप सभी बेटियों को कहूंगी, धोखे में मत आइएगा, ठगी का शिकार मत होइएगा, क्योंकि दिल्ली ठगी का शिकार हो चुकी है। इसलिए हम आपको सावधान कर रहे हैं कि मात्र अपने वोट को एक हजार रुपया महीना या तैंतीस रुपए दिन के लालच में आकर, मुझे पूरी उम्मीद है आप नहीं देंगे। आप सभी से कहती हूं, सावधान रहिए। ये हमारी दिल्ली की बेटियों की जिम्मेदारी थी कि हम ठगी का शिकार हुए हैं और आपको इन ठगी से हम बचा पाए, इसलिए आपको सावधान कर रहे हैं। मेरी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं। जय हिंद, जय भारत।